पार्ट नंबर फर्स्ट है। देखिए, ये जो बेसिक मैं आज बताने जा रहा हूँ, जो बेसिक से मैं स्टार्ट करने जा रहा हूँ, इसका कम से कम नहीं नहीं मैं 16 से 17 वीडियो चैनल पे पड़े हुए हैं, लेकिन यहाँ पर कुछ अपडेट कंटेंट हैं जो कि कुछ अपडेट हुए हैं, जिसको पाके मैं फिर से कराने जा रहा हूँ। यहाँ पर होगा क्या कि जो आपको पता है वहाँ से रिवीजन हो जाएगा, जो अपडेटेड कुछ कंटेंट आए हैं, जैसे नगर पालिका का जो चुनाव हुआ था वहाँ पे कुछ सीटों का पता चला है कि कुछ सीटें अपडेट हुई हैं, ठीक है, तो ये सब जो कंटेंट है छोटे-छोटे अपडेट हो जाएंगे, साथ ही साथ रिवीजन हो जाएंगे। तो पार्ट नंबर फर्स्ट होने वाला है। जो वीडियो है ना वो विदाउट फेस भी रहेगा, फेस भी रहेगा, जैसा शेड्यूल होगा वैसे चीज़ों को सेट किया जाएगा। यहाँ पे हम लोग प्रीवियस ईयर पे भी बात करते रहेंगे, साथ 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 ही साथ फिल्टर्ड जो करंट अफेयर है उस पर भी हम लोग बात करते रहेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं, ठीक है। सो यूपी के जो उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश का जो क्षेत्रफल है, ठीक है, पहले हम एक एक ज्योग्राफिकल मैप बना लेते हैं, उसके बाद धीरे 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 कंटेंट में अंदर जाना शुरू करेंगे। तो जो उत्तर प्रदेश है, बात हम उत्तर प्रदेश की कर रहे हैं, तो उत्तर प्रदेश के पहले क्षेत्रफल की बात कर लेते हैं। तो जो उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश का जो क्षेत्रफल है दो लाख चालीस हजार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, ठीक। वहीं बात करें भारत का जो भौगोलिक क्षेत्र है, भारत का जो भौगोलिक क्षेत्र है बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ किलोमीटर का जो वर्ग वर्ग किलोमीटर का जो क्षेत्रफल है, उस वर्ग किलोमीटर का सात दशमलव तीन तीन परसेंट उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल है। तो ये आप याद रखना कि जो भारत का भौगोलिक क्षेत्रफल है उस भौगोलिक क्षेत्रफल का सात दशमलव तीन तीन परसेंट भौगोलिक क्षेत्र है उत्तर प्रदेश का, ठीक है। क्षेत्रफल की दृष्टि से अगर बात करें तो यूपी का जो स्थान है भारत में वह चौथे स्थान पे है, ओके। राजधानी यूपी की लखनऊ है। अब बात यहाँ पे लखनऊ की हुई है तो यहाँ पर अठारह सौ सत्तावन, याद रखना अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का बहुत ज़्यादा योगदान है यहाँ के कंटेंट में, एग्जामिनेशंस में ये काफ़ी इंपॉर्टेंट कंटेंट जाता है। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है, ओके। और जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी, जो सिपाही विद्रोह हुआ था अठारह सौ सत्तावन की, ठीक है, वहां पर जो लखनऊ है, लखनऊ के कंटेंट को या लखनऊ के जो इर्द गिर्द का क्षेत्रफल है उन कंटेंटों को भी जानना काफी इंपॉर्टेंट है। तो देखिए यहाँ पर पहला कंटेंट क्या हो जाता है कि जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति थी, ओके, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में लखनऊ से, लखनऊ से कौन प्रतिनिधित्व कर रहा था अंग्रेजों के विरोध में, तो बेगम हजरत महल। आप प्लीज माइंड रखना, ठीक है, नाम है बेगम हजरत महल, ओके, बेगम हजरत महल। ओके, बेगम हजरत महल अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में लखनऊ से ये प्रतिनिधित्व कर रहे थे। वहीं पर एक और नाम है मौलवी लियाकत अली, याद रखना मौलवी लियाकत अली, जो कि इलाहाबाद और बनारस के नेता थे। ओके, अब इलाहाबाद का नाम प्रयागराज कर दिया गया है, ठीक है। तो इलाहाबाद और बनारस के जो नेता थे, जो कि अंग्रेजों के विरोध में प्रतिनिधित्व कर रहे थे, नाम था मौलवी लियाकत अली। ओके, यहां पर तीसरा कंटेंट क्या आता है कि जो गवर्नर जनरल था अठारह सौ सत्तावन में कौन था, तो लॉर्ड चार्ल्स कैनिंग, याद रखना Lord, just wait, Lord Charles Canning, Canning ये अठारह सौ सत्तावन के समय भारत का गवर्नर जनरल थे। ओके, क्लियर। और लखनऊ में जिसने विद्रोह को दबाया उसका नाम क्या था, तो हेनरी लॉरेंस। काफी इंपॉर्टेंट, काफी इंपॉर्टेंट ये नाम है, ठीक है। तो ये आप याद रखना कि Henry, Henry Lawrence, Henry Lawrence, ये नाम प्लीज आप माइंड रखना, ठीक है। देखिए यहाँ पे लखनऊ का नाम आया तो हम लोग इर्द गिर्द का जो भी कंटेंट था इंपॉर्टेंट, जो कि एग्जामिनेशंस के लिए काफी इंपॉर्टेंट हो सकता है, हमने उसके भी बारे में बात कर लिया। यही क्वालिटी है मेरे कंटेंट का कि मैं सिर्फ और सिर्फ सब्जेक्टिव होकर बात नहीं करता। एक एग्जामिनेशंस का जो ओवरव्यू होता है, एग्जामिनेशंस का जो एक तरीका होता है कि जो भी कंटेंट आता है अगर वहाँ पर पृष्ठभूमि उसका कुछ मजबूत है तो वहाँ पर भी बात कर लेना चाहिए, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। जो उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश का जो सीमावर्ती, अ, प्रदेश हैं, जो कि उत्तर प्रदेश से उनका सीमा बाउंड्री टच करता है, वो कौन-कौन से हैं? उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, बिहार, झारखंड और दिल्ली, जिसमें से दिल्ली जो है यूनियन टेरिटरी है, यूटी है, ठीक है। तो यहाँ पर आठ राज्य और एक यूटी उत्तर प्रदेश से टच करता है। ओके, सर्वाधिक राज्यों को स्पर्श करने वाला जो जिला है उत्तर प्रदेश का कौन है? सोनभद्र है। याद रखना, सर्वाधिक, सर्वाधिक राज्यों को स्पर्श करने वाला उत्तर प्रदेश का जो जिला है वह सोनभद्र है। टोटल चार राज्यों को यह टच करता है। जो सीमावर्ती देश है कौन है? नेपाल है। सीमावर्ती देश कौन है? नेपाल है। काफी इंपॉर्टेंट है एवरीवन। नेपाल की बात यहाँ पर आई है तो नेपाल का जो प्राइम मिनिस्टर है कौन है? सो पुष्प कमल दहल। याद रखना, पुष्प कमल दहल। और जो राष्ट्रपति हैं रामचंद्र पैडेल, एग्जामिनेशंस के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। प्राइम मिनिस्टर का नाम याद रखना, ठीक है, जो वहाँ के पीएम हैं वह है कमल दहल, पुष्प, पुष्प कमल दहल। ओके, और जो वहाँ के राष्ट्रपति हैं, राष्ट्रपति उनका नाम क्या है? रामचंद्र पैडेल, पौडो, पैडेल, पैडेल, रामचंद्र पौडेल, नॉट पैडेल, पौडोल, पौडेल। ओके, तो याद रखना ये जो राष्ट्रपति है, राष्ट्रपति का नाम प्लीज आप याद रखना। हमारा ये सीमावर्ती देश भी है और हमारे, हमारे, हमारे कल्चर से काफ़ी जुड़ा हुआ नेपाल का भी कल्चर है, तो थोड़ा सा कंटेंट भी आप माइंड रखना। ओके, यूपी की सबसे बड़ी जो प्रमुख नदी है वह गंगा, यमुना, रामगंगा, गोमती, केन, बेतवा और घाघरा। याद रखना उत्तर प्रदेश की जो महत्वपूर्ण नदियां हैं किस सिरे से किस सिरे पे मिलती हैं, किस जिला में कहाँ पर संगम बनाती हैं, मैंने बहुत ही बेहतरीन मैप के साथ ये वीडियो कराया हुआ है। प्लीज़ आप चैनल पे जाके उत्तर प्रदेश का जो प्लेलिस्ट बना है वहाँ पर जाके प्लीज़ इस कंटेंट को प्लीज़ आप देख लेना। ओके, चलिए यूपी की प्रमुख नदियां पे मैंने बात कर लिया, कौन कौन सी हैं? गंगा, यमुना, रामगंगा, गोमती, केन, बेतवा और घाघरा। ओके, देश में पहला स्थान किसमें किसमें है? उत्तर प्रदेश का। ओके, सो गेहूं उत्पादन में, मसूर उत्पादन में, कुल खाद्यान्न में, कुल सब्जी उत्पादन में, कुल बागवानी उत्पादन, याद रखना कुल बागवानी उत्पादन का जो डाटा है 2021-22 का है। आलू उत्पादन, आम, अदर, अमरूद, आंवला उत्पादन में, कुल पशुधन में यूपी पहले नंबर पे है। गन्ना उत्पादन, दुग्ध उत्पादन, मांस उत्पादन, मांस उत्पादन में 2022-23 के डाटा पे बात कही गई है। रेल मार्ग, बैंक शाखाएं और पोस्ट ऑफिस। ओके एवरीवन, यहाँ पर बात हुई है फसलों की, सब्जियों की, ठीक है। तो यहाँ पर एक महत्वपूर्ण कंटेंट क्या है कि जो फसलें होते हैं, देखिए तीन किस्म के फसलें होते हैं, रबी, खरीफ और जायद। ओके, रबी, खरीफ और जायद। ओके एवरीवन, जो रबी की फसल है वो अक्टूबर से नवंबर के मध्य में बोई जाती है। ओके, कौन-कौन सी फसलें हैं? गेहूं, जौ, आलू, चना, मसूर, अलसी, मटर, सरसों, अरहर। ओके, अरहर इंपॉर्टेंट है, एग्जामिनेशंस में आता है, क्योंकि ये ना थोड़ा सा बफर, बफर लेवल का यह फसल है, लेकिन ये मुख्य रूप से ये रबी का फसल माना जाता है। नेक्स्ट है खरीफ। खरीफ में कौन-कौन सा है? सो धान, कपास, मूंगफली, ओके, बाजरा, मक्का, जौ, ढैंचा, ये सब जो हैं सॉरी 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 ढैंचा, गन्ना, सोयाबीन, ये जो हैं ये खरीफ की फसल हैं। बात है जायद की, जो जो सब्जी सब्जी खीरा ककड़ी इस लेवल की जो फसलें होती हैं जो कि मार्च और अप्रैल के मंथ में बोई जाती हैं, ये होती हैं जायद की फसलें। तो खरीफ, रबी और जायद, इन फसलों का जो मुख्य मुख्य नाम है उनको याद रखना है। जैसे कि गन्ना एग्जामिनेशंस में आ चुका है, सोयाबीन है, ठीक है। अब धान है, धान खरीफ का फसल है, ये पता है, ठीक है। कंफ्यूजन कहाँ होता है? मक्का में। कंफ्यूजन कहाँ होगा? अरहर में। कंफ्यूजन कहाँ पे होता है? अलसी में, मटर में, सरसों में, यहाँ पे कंफ्यूजन होता है। तो इनको थोड़ा सा आप रटने की भी प्रवृत्ति अपने पास रखिए। ओके, चलिए अब आते हैं उत्तर प्रदेश के मौसम पे। सो जो ग्रीष्म ऋतु का मौसम है वो मार्च से जून का होता है, वर्षा जो है वो मध्य जून से सितंबर का होता है और शीत ऋतु जो है वो अक्टूबर से फरवरी मंथ का होता है उत्तर प्रदेश में। जनसंख्या पे बात करते हैं एवरीवन, ये जो बेस टाइमिंग है, बेस जो ईयर है 2011 के डाटा पे बात किया जा रहा है। अगली जनगणना जब भी होगी, हालांकि अगली जनगणना का टाइमिंग तो चल रहा था, लेकिन लोकसभा का चुनाव आ गया था जिसको पाकर जनगणना को पोस्टपोन्ड कर दिया गया था, ठीक है, क्योंकि इसमें काफ़ी समय लगता है, तकरीबन एक से डेढ़ साल का समय लगेगा इसमें। तो इसलिए अभी जो भी डाटा बात होती है, अगर कोई अपडेटेड डाटा नहीं आया है तो 2011 के बेस पे बातें चल रही हैं। तो 2011 के हिसाब से जो उत्तर प्रदेश है उसका जनगणना की अगर हम बात करें तो सकल जनसंख्या जो है उत्तर प्रदेश का भारत के जनसंख्या का 16.50 है। ओके, उसमें से जो महिलाएं हैं, ठीक है, और जो पुरुष हैं, ये डाटा, ये डाटा बस अप्रॉक्सीमेट आप ना आप बस माइंड रखना, ठीक है, यहाँ पर ये डाटा माइंड रखना कि 2011 में जो सोलह परसेंट, सोलह दशमलव पाँच जीरो परसेंट जो टोटल 19 करोड़ का जो जनसंख्या बताया गया है, 19 करोड़ प्लस का जो जनसंख्या यूपी का बताया गया था, उसमें से पुरुषों की जनसंख्या और महिलाओं की जो जनसंख्या है उनका बस एक, एक डाटा अपने माइंड पे रखो। यहाँ से कंटेंट नहीं आता है, बस यहाँ पर जब भी बातें होती हैं बस तुलना किया जाता है, तुलना किया जाता है। तो ये बात याद रखना, यहाँ से अभी तक एग्जामिनेशंस में कुछ ऐसा करंट अपडेट नहीं आ पाया है, तो इसलिए इसको थोड़ा सा आप स्किप करना, बस एक डाटा रखना कि 2011 में जो टोटल 16 करोड़ प्लस की जो जनसंख्या थी वहाँ पर पुरुषों की जनसंख्या और महिलाओं की जनसंख्या का क्या अंतर था। ओके, स्त्री पुरुष का अनुपात की बात करें तो 1000 पुरुषों पे 912 महिलाएं हैं। जनसंख्या घनत्व, जनसंख्या घनत्व आठ सौ उनतीस प्रति वर्ग किमी है। देखिए जनसंख्या घनत्व का जो डाटा है क्या होता है, जैसे एक किलोमीटर लंबा, एक किलोमीटर चौड़ा एक क्षेत्र ले लिया जाता है, वहां पर कितने लोग निवास करते हैं इस, इस डाटा पे बात किया जाता है तो उत्तर प्रदेश में अगर प्रति वर्ग किमी की बात करें तो आठ सौ उनतीस लोग रहते हैं। ठीक है, जनसंख्या में दस की वृद्धि दर, ये बहुत इंपॉर्टेंट एग्जामिनेशंस में कई बार रिपीट हुआ है। सो बीस दशमलव दो परसेंट यूपी का जो दस की वृद्धि दर है वह बीस दशमलव दो परसेंट जनसंख्या का। शहरी जनसंख्या यूपी का बाईस दशमलव तीन परसेंट है, वहीं पे ग्रामीण जनसंख्या 77.7% है। ओके, तेंदुलकर समिति के अनुसार गरीबी रेखा के नीचे निवासित जनसंख्या 2011-12 की डाटा की बात करें तो उनतीस दशमलव चार तीन परसेंट है। याद रखना बीपीएल की बात हो रही है, बिलो पॉवर्टी लाइन की बात हो रही है, तो उनतीस दशमलव चार तीन परसेंट है। ठीक है एवरीवन, यहाँ पे बीपीएल से नाम याद रहा है कि मैं एक बार एक न्यूज़ देख रहा था, वहाँ पर एक बहुत ही सर्वमान्य, अ, एमपी थे, उनसे न्यूज़ वालों ने बात चर्चा चल रहा था बीपीएल का। ओके, तो वो बीपीएल का मतलब नहीं बता पाए थे। ठीक, तो इस लेवल का तो भारत में राजनीति व्यक्ति विशेष हैं जिनको कि इतने बड़े पद पर होने के बावजूद उनको यही नहीं पता कि भारत में बीपीएल परिवार क्यों होते हैं, बीपीएल होता क्या है, उनका आंकड़ा क्या है। तो खैर ये बात की बात है, याद आया तो मैंने बोल दिया। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार कार्य सहभागिता दर उत्तर प्रदेश में बत्तीस दशमलव नौ चार परसेंट है। याद रखना बत्तीस दशमलव नौ चार परसेंट है कार्य सहभागिता। जन्म के समय जीवन प्रत्याशा 2016 और 20 के डाटा पे बात करें तो जो कुल व्यक्ति हैं उनका जो मैक्सिमम जीवन जीने का जो टाइमिंग है वह 66 ईयर का है। वहीं पुरुषों की बात करें तो पुरुष पैंसठ दशमलव तीन वर्ष का और महिलाएँ छाछठ दशमलव सात। ये डाटा प्लीज आप याद रखना, ये 2016 से 20 के डाटा पे बात कहा गया है। धर्म के अनुसार जनसंख्या 2011 के डाटा पे अगर बात करें तो उत्तर प्रदेश में जो हिंदू हैं वह 79.73% निवास करते हैं, मुस्लिम 19.26% निवास करते हैं, जो सिख हैं वो 0.32% निवास करते हैं, ईसाई 0.18% निवास करते हैं, जैन धर्म के मानने वाले 0.11, बौद्ध 0.10, अन्य धर्म 0.01। एवरीवन जो किसी धर्म को नहीं मानते हैं उत्तर प्रदेश में, उनका जो जनसंख्या है पूरे जन यूपी के जनसंख्या का वह 0.29%। ओके, ये डाटा भी प्लीज़ आप थोड़ा सा माइंड करके चलना, ठीक है। कुल साक्षरता दर 2011 के डाटा के हिसाब से 67.7% है यूपी की कुल साक्षरता दर। याद रखना बेस ईयर 2011 पे बात कर रहे हैं। पुरुष साक्षरता दर 77.3%, स्त्री साक्षरता दर 57.2%, नगरीय साक्षरता दर 2011 के हिसाब से 75.1%, जिसमें कि पुरुष 80.4% और स्त्री जो हैं वह 69.2% साक्षर हैं। ग्रामीण साक्षरता 2011 के हिसाब से 65.5%, जिसमें कि पुरुष 76.3 और स्त्री 53.7%। अब यहाँ पे आप तुलना करो कि जो नगरीय साक्षरता दर है और जो ग्रामीण साक्षरता दर है, नगरीय साक्षरता दर ग्रामीण साक्षरता दर से ज़्यादा है। नंबर एक, जो नगरों में पुरुष हैं उनका साक्षरता दर ग्रामीण अंचल के पुरुषों की अपेक्षा ज़्यादा है, और जो शहरों में महिलाएं हैं उनकी साक्षरता दर ग्रामीण महिला के साक्षरता दर से ज़्यादा है। तो थोड़ा सा ये डिफरेंस याद रखना, जब आप ऐसे राइटिंग करेंगे, ऐसा राइटिंग करेंगे तो ये डाटा काफ़ी वेटेज देगा अगर इस डाटा का इस्तेमाल आप करते हैं तो। आते हैं प्रशासनिक इकाइयों पे। सो आर्थिक संभाग क्षेत्र यूपी में 4 हैं, मंडलों की संख्या 18 है, जिलों की संख्या 75 है। आप कमेंट बॉक्स में ये बताना कि जो नवनिर्मित 2 जिले हैं उनका नाम क्या है। मैं अगर वहाँ पे पिन करके मैं राइट आंसर दे दूंगा, लेकिन आप प्लीज़ ये बताना कि यूपी में नवनिर्मित जिले कौन से हैं। और साथ ही साथ, साथ ही साथ एक, एक यहाँ पे ऐड और कर लेना कि सबसे छोटा जिला, सबसे छोटा जिला यूपी का कौन सा है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। ग्राम पंचायतें सत्तावन हजार सात सौ दो हैं, न्याय पंचायतें 0 हैं क्योंकि 2017 की अधिसूचना के अनुसार उसके पहले था, अब इनका मान्यता खत्म कर दिया गया है। तहसील 2023 के हिसाब से यूपी में 351 है, 351। विकास खंड 2023 के डाटा के हिसाब से 826 हैं। नगर पंचायत 2023 के हिसाब से 546। मैं इसी अपडेट डाटा की बातें कर रहा था। ओके, ये जो चुनाव हुआ था 2023 में म्युनिसिपल पार्टीज का, वहाँ पे ये डाटा, डाटा कुछ अपडेट हुए हैं। ठीक है, तो याद रखना कि नगर पंचायत यूपी में 546 हैं, फोर, फाइव फोर्टी सिक्स। नगर पालिका परिषद 200 है, नगर निगम 17 है उत्तर प्रदेश में।
ठीक है, ये अपडेटेड डाटा है, प्लीज़ को आप याद रखना। यूपी नगरीय निकाय सामान्य निर्वाचन 2023 के तहत कुल 760 नगरीय निकायों, जिसमें कि 17 नगर निगम, 199 नगर पालिका परिषद, 544 नगर पंचायत। इसको आप प्लीज़ इंपॉर्टेंट के तौर पे इसको प्लीज़ आप रख लेना, ये डाटा अपडेटेड है। ठीक है, कुल राजस्व ग्राम 2011 के हिसाब से, ठीक है, जस्ट वेट, कुल राजस्व ग्राम 2011 के डाटा के हिसाब से, ये प्लीज़ आप डाटा प्लीज़ आप माइंड रख लेना, जस्ट वेट। ठीक है, तो इनको देखो, आप ऐसा नहीं कि पूरा का पूरा डाटा काउंट करोगे, इसको कर लेना कि ये एक प्लस में है, एक लाख प्लस में है और ये एक लाख के अंडर में है। ठीक है, तो यहाँ पे सत्तानवे हजार ऐसे आप याद कर लेना, यहाँ पर सत्तानवे हजार से ज़्यादा कौन सा है, कुल राजस्व ग्राम। और आबाद ग्राम, आबाद ग्राम 2011 के डाटा के हिसाब से सत्तानवे हजार आठ सौ चौदह है, ये इंपॉर्टेंट है, बस आप याद रखना कि एक लाख से कम है। ओके, सहकारिता 2022-23 के डाटा पे अगर बात करें तो प्राथमिक कृषि ऋण सहकारी समितियां सात हजार चार सौ नवासी, जिला केंद्रीय सहकारी बैंक 50 हैं, यूपी कृषि एवं ग्राम विकास बैंक की जो शाखाओं शाखाएं हैं वो 323 हैं। चिकित्सा एवं स्वास्थ्य पे बात करते हैं, एलोपैथिक चिकित्सालय एवं औषधालय जो है 1 जनवरी 2023 के डाटा पे बात कर रहे हैं तो 5107 है। एलोपैथिक यानी कि जो अंग्रेजी दवा होता है और जो अंग्रेजी दवा के जो चिकित्सालय हैं। आयुर्वेदिक एवं यूनानी चिकित्सालय एवं औषधालय 2022-23 के डाटा से 2367 है। होम्योपैथिक चिकित्सालय एवं औषधालय उत्तर प्रदेश में 2022-23 के डाटा से 1585 है। बात करते हैं परिवहन एवं संचार की, तो उत्तर प्रदेश में जो परिवहन और संचार का जो स्ट्रक्चर है, बात करें वहीं संचार का, तो जो डाकघर है वो 18,120 है 2021-22 के डाटा पे। प्रदेश में राष्ट्रीय राजमार्ग जिसको कि नेशनल हाईवे कहते हैं कि कुल लंबाई 1 दिसंबर 2022 के रिपोर्ट के अनुसार बारह हजार दो सौ सत्तर दशमलव दो तीन किमी है। राष्ट्रीय राजमार्गों की लंबाई की दृष्टि से देश में स्थान सेकंड है उत्तर प्रदेश का। ये, ये प्लीज़ आप ये इंफॉर्मेशन आप इंपॉर्टेंट में रख लेना। प्रदेश से होकर गुजरने वाले सबसे लंबे राष्ट्रीय राजमार्ग संख्यांक का जो संख्या है वो एन एच उन्नीस है, पुराना नाम एन एच टू था। ओके, यूपी राज्य सड़क परिवहन निगम की स्थापना 1972 में हुआ है। गंगा एक्सप्रेसवे की कुल लंबाई दो सौ छियानवे दशमलव जीरो सात किमी है। बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे की कुल लंबाई दो सौ छियानवे दशमलव जीरो सेवन किमी है। पूर्वांचल एक्सप्रेसवे की लंबाई तीन सौ चालीस दशमलव आठ दो चार किलोमीटर है। आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे की लंबाई तीन सौ दो दशमलव दो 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 किलोमीटर है। यमुना एक्सप्रेसवे की लंबाई एक सौ पैंसठ दशमलव पाँच तीन सात किलोमीटर है, जिसको कि ताज एक्सप्रेस के भी नाम से इसको हम जानते हैं, जो कि ग्रेटर नोएडा के परी चौक से शुरू होता है और आगरा तक यह गया है। ठीक है, यमुना एक्सप्रेसवे औद्योगिक विकास प्राधिकरण का स्थापना 2004 में हुआ है। प्रदेश में प्रथम रेलगाड़ी चलाई गई थी 1859 में प्रयागराज से नैनी के लिए। सर्वप्रथम हवाई डाक सेवा 1911 में प्रयागराज से नैनी के लिए। भाषानुसार जनसंख्या 2011 के डाटा पे बात करें तो हिंदी बोलने वाले यूपी में 94.08% है, उर्दू 5.42% बोलने वाले हैं, पंजाबी 0.25% और बंगाली 0.12% बोलने वाले लोग हैं। भाषा के अनुसार जनसंख्या की बात की जा रही है। ओके, तो सबसे ज़्यादा हिंदी भाषी लोग हैं, उसके बाद उर्दू भाषी लोग हैं, फिर पंजाबी, फिर बंगाली। ओके, जनप्रतिनिधित्व की बात करें तो उत्तर प्रदेश में जो लोकसभा के मेंबर हैं वो टोटल 80 हैं, राज्यसभा के मेंबर 31 हैं। ठीक है, लोकसभा लोअर हाउस और राज्यसभा जो है अपर हाउस। एमएलए, हालांकि एमएलए और एमएलसी ये दोनों लोगों को आम भाषा में विधायक ही बोला जाता है। जो एमएलए होते हैं मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली, ठीक है, जो विधानसभा होता है विधानसभा के मेंबर को हम एमएलए बोलते हैं। एक होता है एमएलसी, ठीक है, member of legislative council, okay, विधानसभा होता है, ठीक, एक विधान परिषद होता है। तो याद रखना कि जो एमएलसी है यूपी में वो 100, एमएलए की संख्या यूपी में 403 है। ओके, तो थोड़ा सा ये माइंड रखना। ऑल टाइम चर्चा में ये जो विधानसभा का सीट है ये चर्चा में बना रहता है। ठीक है, क्लियर, क्योंकि जो एमएलए है ये सीधे जनता के द्वारा चुने जाते हैं। ठीक है, तो ये भी आप माइंड रखना।
और जो एमएलसी है ये सीधे जनता के द्वारा चुने नहीं जाते हैं, ठीक है। इनमें कई सारे प्रक्रियाएं हैं, ग्रेजुएट लेवल पे लोग वोटिंग करते हैं, शिक्षित जो, जो, अ, टीचर होते हैं वो इनको वोटिंग करते हैं, तो इस, इस लेवल पर इनका चुनाव होता है। कृषि की बात करते हैं, सो यूपी में कृषि जलवायु प्रदेश 9 है। किसान वही योजना यूपी में उन्नीस सौ बानवे में लाया गया था। चकबंदी योजना इंपॉर्टेंट है, उन्नीस सौ चौवन में लाया गया था। सबसे पुरानी नहर यूपी की पूर्वी यमुना नहर है, 1830 में इसका अस्तित्व आया था। सबसे बड़ी नहर यूपी की शारदा नहर है। किसान मित्र योजना 18 जून 2001 को लाया गया था। ई डिस्ट्रिक्ट परियोजना 2009 में लाया गया। किसान रथ योजना 2010-11 में लाया गया। ऊर्जा शहर योजना 2008 में लाया गया। प्रति व्यक्ति दुग्ध उपलब्धता अगर बात करें तो 426 ग्राम प्रतिदिन है 2022-23 के डाटा के अनुसार से। वहीं भारत की बात करें, भारत में जो प्रति व्यक्ति दुग्ध उपलब्धता है वह 459 ग्राम प्रतिदिन 2022-23। तो याद रखना ये थोड़ा सा। राज्य दुग्ध परिषद की स्थापना 1976 में हुआ था। गोकुल पुरस्कार योजना दुग्ध उत्पादन से संबंधित है। एवरीवन याद रखना, जो UP RO ARO का पेपर हुआ था जो कि कैंसिल हो गया, जो कि फिर से उसका री एग्जाम होने वाला है, वहां पर भी दुग्ध उत्पादन से संबंधित एक योजना पूछा गया था करंट अफेयर के तौर पर। याद रखना नंदिनी योजना, ओके, नंदिनी योजना, ठीक है, ये दुग्ध उत्पादन से ही संबंधित है, तो मोटा-मोटा ये भी याद रखना। प्रमुख कृषि निर्यात जोन जिलों के तौर पे बात करें तो आलू के लिए प्रमुख कृषि निर्यात जो जोन है आलू के लिए आगरा, हाथरस और फर्रुखाबाद। वहीं आम और सब्जियों की बात करें तो लखनऊ, उन्नाव, हरदोई, ओके। आम सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, बिजनौर और बागपत। बासमती चावल बरेली, सहारनपुर और पीलीभीत, ओके। सिंचाई के साधन और यहाँ पे ईयर का डाटा देखिए, जो उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा जो सिंचाई होता है किस साधन से होता है? नलकूप से होता है। 73.9% जो सिंचाई है यूपी में नलकूप से होती है। ये क्वेश्चंस काफ़ी इंपॉर्टेंट है यूपी पीसीएस का, ओके। नहर के द्वारा सिंचाई उत्तर प्रदेश में 15.8% होता है, कुआं से 9.1%, तालाब और झील से 0.6% और अन्य से 0.6%। ये दो, ये जो तीन डाटा है ये इंपॉर्टेंट है, नलकूप, नहर, कुआं। याद रखना, नलकूप से सबसे ज़्यादा, फिर नहर से, फिर कुआं से। वन एवं वन्य जीव, ओके। आईएसएफआर रिपोर्ट जो 2021 है, ये याद रखना यह द्विवार्षिक रिपोर्ट होती है।
ठीक है, ये द्विवार्षिक रिपोर्ट होती है, दो साल में एक बार ये रिपोर्ट आती है। ओके, सो आईएसएफआर रिपोर्ट 2021 के अनुसार प्रदेश के अभिलेखों में कुल अभिलिखित वन क्षेत्र 2021 के हिसाब से सत्रह हजार तीन सौ चौरासी वर्ग किमी में है। अभिलिखित वन क्षेत्र ग्यारह हजार पाँच सौ साठ वर्ग किमी में है। संरक्षित वन क्षेत्र दो सौ छियानवे वर्ग किमी में है। अवर्गीकृत जो वन क्षेत्र हैं वह पाँच हजार पाँच सौ अट्ठाईस वर्ग किमी में है। कुल अभिलिखित वन क्षेत्र का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल में जो परसेंटेज हिस्सा है कितना है, सात दशमलव दो दो परसेंट। यूपी में कुल वृक्षावरण एवं वनावरण की बात करें तो यूपी के भौगोलिक जो क्षेत्रफल का नौ दशमलव दो तीन परसेंट पे है। वनावरण के अंतर्गत जो क्षेत्रफल है यूपी का वो चौदह हजार आठ सौ सत्रह दशमलव आठ नौ वर्ग किमी है। कुल भौगोलिक क्षेत्र का छः दशमलव एक पाँच परसेंट। अति सघन वन, यहाँ से क्वेश्चंस आते हैं। अति सघन वन जो है वो छब्बीस हजार सॉरी छब्बीस सौ छब्बीस दशमलव छः एक वर्ग किमी है। परसेंटेज पे बात करें तो एक दशमलव जीरो एक परसेंट। ये परसेंटेज आप याद रख लेना, यहाँ से क्वेश्चन आ चुका है। मध्यम सघन वन यूपी में वह पूरे भौगोलिक क्षेत्र का जी एक दशमलव छः सात परसेंट है। खुले वन वह तीन दशमलव तीन नौ परसेंट है। कुल वन्यजीव संरक्षण क्षेत्र यूपी में थर्टी वन है। वन्यजीव विहार ग्यारह है। पक्षी विहार, ठीक है, चाँद खंभरिया कृष्ण मृग आरक्षित वन क्षेत्र के समेत पंद्रह हैं टोटल। राष्ट्रीय उद्यान यूपी में एक है दुधवा। टाइगर रिजर्व चार हैं, दुधवा, पीलीभीत, रानीपुर, अमनगढ़, बफर। ये नाम प्लीज आप याद रखना, ये करंट का भी कंटेंट हो सकता है। एलिफेंट रिजर्व यूपी में दो हैं। आईएसएफआर रिपोर्ट 2011 के अनुसार, सॉरी 21 के अनुसार सर्वाधिक एवं सबसे कम वन परसेंटेज वाले जो दो जिले हैं वह सोनभद्र और भदोही हैं। प्लीज़ आप याद रखना, क्वेश्चंस यहाँ से में भी उठ सकता है। आईएसएफआर रिपोर्ट 2021 आया, उसके अनुसार सर्वाधिक एवं सबसे कम यूपी में सबसे ज़्यादा जो वन क्षेत्र वन है वह सोनभद्र में है, सबसे कम भदोही में है। ओके, जो भदोही जिला है ये मिर्ज़ापुर और वाराणसी के पास का जिला है और ये भदोही जिला वाराणसी से अलग करके इस जिला का स्थापना किया गया था। सबसे पुराना वन्यजीव विहार उन्नीस सौ सत्तावन में चंद्रप्रभा वन्यजीव विहार चंदौली जिला में है। सबसे बड़ा वन्यजीव विहार हस्तिनापुर वन्यजीव विहार है। सबसे छोटा वन्यजीव विहार महावीर स्वामी ललितपुर में है। सबसे बड़ा पक्षी विहार लाख बहोसी कन्नौज में है। सबसे छोटा पक्षी विहार शेखा झील अलीगढ़ में है। पहला ग्राम वन बेलहत्थी ग्राम सोनभद्र में है। ये कंटेंट करेंट का है, इसको प्लीज आप माइंड रखना। यूरेनियम पाया जाता है यूपी में, किस जिला में? ललितपुर में। हीरा बांदा में।
जो यूपी का राजकीय चिन्ह है मछलियां एवं तीर धनुष, राजकीय पुष्प पलाश, राजकीय वृक्ष अशोक, इसको सीता अशोक भी कहते हैं। राज्यपाल श्रीमती आनंदीबेन पटेल, मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ। उत्तर प्रदेश दिवस 24 जनवरी को मनाया जाता है। अब ये 24 जनवरी कहाँ से आया एवरीवन? पहले उत्तर प्रदेश को उत्तर प्रदेश के नाम से नहीं जाना जाता था। 24 जनवरी, 24 जनवरी ये डेट है, ठीक है, जब संयुक्त प्रांत को, याद रखना, संयुक्त प्रांत को यूपी का नाम रखा गया था, ठीक है। राजकीय भाषा हिंदी और उर्दू है। राजकीय पशु बारहसिंहा है। राजकीय पक्षी सारस, इसको क्रौंच भी कहते हैं। राजकीय मीन चिताता है। राजकीय जलीय जीव गांगेय डॉल्फिन। यूपी का सबसे बड़ा उद्योग हथकरघा, कृषि के बाद सर्वाधिक रोजगार प्रदाता है हथकरघा। यूपी का सबसे, यूपी का प्रथम चीनी मिल प्रतापपुर देवरिया, जो कि 1903 में स्थापित हुआ था। चीनी उत्पादन में देश में स्थान सेकेंड है, ठीक है। उत्तर प्रदेश जो उत्तर भारत का मैनचेस्टर है वह कानपुर है। मॉडर्न कोच फैक्ट्री रायबरेली में है। रेल पहिया कारखाना रायबरेली, कोरवा आयुध कारखाना अमेठी, ब्रह्मोस प्रक्षेपास्त्र विनिर्माण केंद्र लखनऊ, अफीम कारखाना गाजीपुर, अदरक सॉरी सॉरी उर्वरक कारखाना इफ्को अम्बाला जो कि बरेली और फूलपुर प्रयागराज, ये दो जगह पर है, ठीक है। उर्वरक कारखाना एच यू एल ये गोरखपुर और प्रतापपुर मेरठ में है। Bharat electronics limited Ghaziabad, Bharat heavy electronic limited Jhansi, Varanasi, Jagdishpur जो कि अमेठी में जगह है। पर्यटन पे आते हैं। पर्यटन विभाग स्थापना यूपी में 1956 में हुआ। यूपी पर्यटन विकास निगम 1974 में स्थापित हुआ। पर्यटन को उद्योग का दर्जा प्रथम पर्यटन नीति के तहत उन्नीस सौ अट्ठानवे में दिया गया, 1998 में। नई पर्यटन नीति 2022 में लाई गई। ये करंट के तौर पर इसको प्लीज आप माइंड रखना। हेरिटेज पार्क यूपी में तीन है, कौन-कौन? आगरा, लखनऊ और वाराणसी। मैत्रेय परियोजना बौद्ध स्थलों का विकास करना। यूनेस्को के विश्व धरोहर सूची में शामिल स्मारक ताजमहल अठारह सौ तिरासी में, आगरा का किला अठारह सौ तिरासी में, फतेहपुर सीकरी अठारह सौ छियासी में स्थापित हुआ। ये यूनेस्को के विश्व धरोहर सूची में भारतीय स्मारक हैं।
यूनेस्को की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत सूची में शामिल धरोहर रामलीला 2008 में, कुंभ मेला 2017 में। माननीय कांसी राम पर्यटन प्रबंधन संस्थान चिन्हट लखनऊ में है। राज्य ललित कला अकादमी लखनऊ में है, उन्नीस सौ बासठ में स्थापित हुआ। यूपी संगीत नाटक अकादमी लखनऊ 1969 में स्थापित हुआ। भारतेंदु, भारतेंदु नाट-, नाट्य अकादमी लखनऊ 1975 में स्थापित हुआ। राष्ट्रीय कथक संस्थान लखनऊ में है। जनजाति एवं लोक कला संस्कृति संस्थान लखनऊ में है। कला एवं शिल्प महाविद्यालय लखनऊ में है, जो कि 1911 में स्थापित हुआ। भारतीय कला भवन वाराणसी में है, जो कि 1920 में स्थापित हुआ। यूपी चलचित्र निगम 1975 में 1975 में स्थापित हुआ। एकमात्र शास्त्रीय नृत्य यूपी का कथक है, ये इंपॉर्टेंट है, इसको प्लीज आप याद रखना, ये एक से दो बार आ चुका है अभी तक। भारत खंडे संगीत संस्थान उन्नीस सौ छाछठ में, याद रखना, भारत खंडे संस्कृत जो विश्वविद्यालय है, पूर्व नाम मैरिस कॉलेज ऑफ म्यूजिक था, जो कि 1926 में इसका स्थापना किया गया था। तो ये दोनों रिलेट करके प्लीज आप माइंड बना लेना। मोतीलाल नेहरू बाल संग्रहालय लखनऊ में है, 1957 में स्थापित हुआ। सर्वाधिक मेले मथुरा में होते हैं, लगभग 86 मेले होते हैं। कुषाण एवं गुप्त योगीन संस्कृति का एकमात्र संग्रहालय मथुरा में है। बटेश्वर मेला आगरा में होता है। सुलहकुल उत्सव आगरा में होता है। चरकुला नृत्य ब्रज क्षेत्र से संबंधित है। तबला एवं सितार का आविष्कारक अमीर खुसरो हैं। अंतर्राष्ट्रीय रामायण एवं शोध संस्थान अयोध्या में है, इसका स्थापना 1980 में हुआ। यूपी जैन विद्या शोध संस्थान लखनऊ 1990 में इसका स्थापना हुआ था। एवरीवन, यहाँ पर पार्ट जो फर्स्ट है वह एंड होता है। जल्द ही हम लोग पार्ट सेकंड लाएंगे और इसका अगला सेकंड सेगमेंट लाएंगे। एवरीवन याद रखना, यहाँ पे जो भी कंटेंट बातें की जाती हैं वो फिल्टर्ड करंट अफेयर पे बातें की जाती हैं, फिल्टर्ड कंटेंट पे बातें की जाती हैं। चलिए फिर मिलते हैं अगले सेगमेंट, अगले पार्ट में। थैंक यू सो मच, धन्यवाद।